Asus TUF Gaming F15 laptop के बारे में बात करने वाले हैं। इस वीडियो में आपको बताएंगे कि यह जो लैपटॉप है वो हमें कैसी परफॉर्मेंस देगा, रियल लाइफ यूजेस में कैसी बैटरी बैकअप हमें देखने को मिलेगी और यह जो लैपटॉप है इसकी डिस्प्ले की क्वालिटी हमें कैसी देखने को मिलती है, लैपटॉप की बिल्ड क्वालिटी कैसी है, थर्मल्स कैसे हैं, इस लैपटॉप में हमें कोई भी हीटिंग इशू जैसी चीज़ें ये सीधी देखने को मिलेगी या फिर नहीं, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। तो इसके लिए आपको वीडियो को पूरा अंत तक देखना पड़ेगा। और अगर आप इस लैपटॉप को ख़रीदना चाहते हैं तो इसको ख़रीदने का ओरिजिनल बेस्ट बाय लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो वहाँ से क्लिक करके आप इस लैपटॉप को बाई कर सकते हैं। यह लैपटॉप आपको ऑनलाइन ही काफ़ी सस्ते में देखने को मिल जाएगा, तो लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से इस लैपटॉप को ले सकते हैं। चलिए तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम इस लैपटॉप के डिस्प्ले के बारे में बात करेंगे। तो डिस्प्ले जो है फुल एच डी पैनल यूज़ किया गया है, काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है, 144 हर्ट्ज़ का है और आउटडोर में काफ़ी ईजिली विजिबल भी रहता है। और यह जो डिस्प्ले है उसमें बेजल्स हमें काफ़ी ज़्यादा कम देखने को मिलती है। इस लैपटॉप में रैम की बात करें तो आप इसमें रैम को एक्सपेंड कर सकते हैं अप टू थर्टी टू जी बी तक, यानी कि बत्तीस जी बी तक आप इस लैपटॉप में रैम लगा पाएंगे। बैटरी बैकअप की बात करें तो three cell lithium ion battery का यूज़ किया गया है इस लैपटॉप में, जिससे कि हमें एवरेजली चार से पाँच घंटे का बैटरी बैकअप मिल पाता है हेवी यूजेस में। अगर हम नॉर्मल यूजेस करेंगे तो हमें उसमें इससे थोड़ा सा ज़्यादा बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा। यहाँ मैंने यह जो बैटरी बैकअप बताया है वो अगर आप आर जी बी लाइटिंग जो होती है उसको ऑन करके यूज़ करेंगे तब आपको इतना मिलेगा चार से पाँच घंटे का फुल ऑन गेमिंग के साथ। इस लैपटॉप में हमें डुअल कूलिंग फ़ैन देखने को मिलता है, जिससे कि यह जो लैपटॉप है वो काफ़ी ज़्यादा कूल रहता है और हमें इस लैपटॉप में गेम खेलने के दौरान कोई भी हीटिंग इशू देखने को नहीं मिली। जैसे कि हमने इस लैपटॉप में एसफॉल्ट नाइन रन करके देखा, जी टी ए फाइव और साथ ही में बी जी एम आई गेम और पबजी पी सी को भी ईजिली हम इस लैपटॉप में इंस्टॉल कर सकते हैं। और हमने इसमें प्ले करके देखा, काफ़ी ईजिली काफ़ी अच्छे से चल जाता है और हमें कोई भी लैग और कोई हीटिंग इशू इस लैपटॉप पे देखने को नहीं मिलती है। और यह जो है ना काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर लैपटॉप है, आप जानते होंगे, क्योंकि टफ सीरीज़ जो होता है ना वो गेमिंग के लिए ही जाना जाता है और गेमिंग आप इस लैपटॉप में काफ़ी अच्छी कर पाएंगे। आप इस लैपटॉप में वीडियो एडिटिंग भी कर सकते हैं, जैसे कि एडोब प्रीमियर प्रो ऐप को यूज़ करके या फिर फिल्मोरा ऐप को यूज़ करके, ब्लेंडर जैसे ऐप्स को यूज़ करके, ऑडेसिटी ऐप को यूज़ करके ऑडियो एडिटिंग भी आप इस लैपटॉप में कर पाएंगे। काफ़ी अच्छे से आपका काम इस लैपटॉप में हो जाएगा, वो भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी में, काफ़ी कम समय में, विदाउट एनी लैग और मल्टीपल लेयर्स की एडिटिंग आप इस लैपटॉप में कर पाएंगे। अगर आप एक बिगिनर है, कोडिंग करने के लिए अगर आप एक लैपटॉप ले रहे हैं तो यह लैपटॉप आप डेफिनेटली लीजिए, क्योंकि आप इसमें काफ़ी हेवी काम कर पाएंगे और यह लैपटॉप फ्यूचर प्रूफ भी बन जाता है। आप इसको आगे भी अपने लाइफ में यूज़ कर पाएंगे, क्योंकि इसका जो प्रोसेसर है, इसका जो स्पीड है, यह जो लैपटॉप है काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है, लंबे समय तक आपका साथ देगा और आगे भी आप अपने लाइफ में इस लैपटॉप को यूज़ कर पाएंगे वर्किंग प्रोफेशन में भी।
बात करें यहाँ पे पोर्ट्स की, तो यहाँ पे मल्टीपल यूएसबी पोर्ट्स आपको देखने को मिल जाते हैं। साथ ही में हमें इस लैपटॉप में आर जे फोर्टी फाइव पोर्ट भी देखने को मिलता है और इस लैपटॉप में हमें टाइप सी पोर्ट भी देखने को मिल जाता है, जिसकी ट्रांसफ़र स्पीड है, data transfer speed up to five G B P S तक की है, जो कि बहुत ही ज़्यादा फास्ट है और आपको डेटा ट्रांसफ़र करने में काफ़ी सहूलियत होगी। साथ ही में हमें इस लैपटॉप में एक हेडफोन जैक भी देखने को मिल जाता है, जिसकी आउटपुट क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। महंगे हेडफोन्स भी आप इसमें यूज़ करेंगे तो आपको एक नेक्स्ट लेवल साउंड आउटपुट देखने को मिलेगी। बात करें इस लैपटॉप के चार्जिंग टाइम की, तो यह जो लैपटॉप है वो चार्ज होने में लगभग एक घंटे का समय लगाता है और उसके बाद आप इस लैपटॉप को यूज़ कर पाएंगे। चार्ज भी लगा के भी आप गेम खेल सकते हैं या फिर ऑन बैटरी भी आप गेमिंग कर सकते हैं। इस लैपटॉप में ज़्यादा स्ट्रेस नहीं पड़ता है, लैपटॉप काफ़ी अच्छी तरह से ऑप्टिमाइज्ड है। तो मेरी तरफ से पूरी तरह से रिकमेंडेशन रहेगा कि आप इस लैपटॉप को डेफिनेटली बाई करिए। गेमिंग के लिए, जनरल पर्पस के लिए भी यह laptop one of the best laptop रहेगा, क्योंकि यह लैपटॉप बिल्कुल भी लैग नहीं करेगा। वैसे भी गेमिंग लैपटॉप जो होते हैं वो नॉर्मल लाइफ यूसेज में तो बिल्कुल भी लैग नहीं करते हैं। तो डेफिनेटली आप इस लैपटॉप की तरफ जा सकते हैं, आप इसको बाई कर सकते हैं। इसको खरीदने का ओरिजिनल बेस्ट बाई लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, तो वहाँ से क्लिक करिए और जाकर के इस लैपटॉप को बाई कर सकते हैं।